नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप live cities देख रहे हैं। बिहार के वरिष्ठ पत्रकार अरुण पांडे जी हमारे साथ हैं। पांच सीटों पर चुनाव होने हैं। देखिए, उन्नीस सीटों पर मतदान हो चुके हैं, पांचवें फेज़ की Voting है जो कि बीस तारीख को वोट पड़ने हैं। आज तारीख हो गई अठारह अप्रैल और प्रचार प्रसार समाप्त हो गया, बिगुल बज, बजना बंद हो गया। पांच जगहों पर जहां जहां चुनाव हो रहे हैं हम उसका फीडबैक लेते हैं, क्या रहा अब तक का, जनता का मूड क्या कह रहा है, वहाँ की जो जनता है उस निर्वाचन क्षेत्र की, उस लोकसभा क्षेत्र की। वहाँ से तरुण पांडे जी, हम बिना किसी लाग लपेट के शुरू करते हैं। मुजफ्फरपुर है, हाजीपुर है, सारण है, सीतामढ़ी है और मधुबनी सीट है। हम शुरुआत करते हैं मुजफ्फरपुर से ही। मुजफ्फरपुर में इस बार अजय निषाद का टिकट काट दिया गया। राजभूषण चौधरी जो पिछली बार महागठबंधन के उम्मीदवार थे वीआईपी के, उन्हें इस बार बीजेपी से मौका दिया गया। क्या लगता है मुजफ्फरपुर में लड़ाई कड़ी है या फिर फिर से बीजेपी के ही पक्ष में जाएगा, क्योंकि अजय निषाद का टिकट कटना?
देखिए, चालीस लोकसभा सीट वाले बिहार में आपने ठीक ही कहा कि उन्नीस सीट के लिए, मतलब आधी सीटों के लिए चुनाव हो गया है और अभी
पांच सीट और ये पांचवें फेज की पांचवें पांच फेज जी।
पाँचवें फेज में पाँच सीट के लिए चुनाव होना है और अंतिम दो फेज जो होगा, छठा और सातवां, उसमें आठ आठ सीट के लिए चुनाव होंगे।
हम्म
अब सबों की निगाह ही पाँचवीं पाँचवें फेज में जो सीटें आपने गिनाई कि मुजफ्फरपुर, हाजीपुर, सारण, मधुबनी और सीतामढ़ी, इन सीटों के लिए चुनाव हो रहा है। उसमें आपने पहले मुजफ्फरपुर की चर्चा की है।
जी
मुजफ्फरपुर सीट के लिए इस बार का चुनाव, जिसको आप कहते हैं दो पलटीमार प्रतिनिधि, जो प्रतिद्वंदी हैं, जो कैंडिडेट हैं, दो पलटू राम, जिसको आप बिहार में बड़ा चर्चा है पलटू राम की। नीतीश कुमार ने जब पाला बदला, राजद से बीजेपी के साथ दोस्ती की या बीजेपी छोड़ करके फिर राजद से दोस्ती की, तो पलटी मार राज, राजनीति के वो नायक के रूप में बने। अब मुजफ्फरपुर की जो आपने चर्चा की, अभी सिटिंग सांसद हैं अजय निषाद, जो बीजेपी के सांसद हैं। पिछली बार भारी मतों के अंतर से वो विजयी हुए थे, इस बार बीजेपी ने उनको बेटिकट कर दिया।
और उनको ही टिकट दिया जिनको पिछली बार उन्होंने हराया था,
हाँ, यही कह रहे हैं। और अब उन्होंने पलटी मार दी, वो कांग्रेस के कैंडिडेट बन गए हैं। अब पिछले चुनाव में जो वीआईपी के कैंडिडेट थे
राजभूषण चौधरी जी,
राजभूषण निषाद, वो इस बार बीजेपी के कैंडिडेट बन गए हैं। इसलिए मैंने आपसे कहा कि दो पलटू मार कैंडिडेट्स के बीच में लड़ाई, अब कैंडिडेट के मतदाताओं के लिए सोचिए कितना द्वंद्व है। अभी तक जो नरेंद्र मोदी के नाम और काम चेहरा पर जीत के गए थे,
हम्म मुजफ्फरपुर में नरेंद्र मोदी ने सभा भी की थी, जी
सभा भी की थी, और अब वो कैंडिडेट जो है वो कांग्रेस का हाथ थाम लिया है और वीआईपी के कैंडिडेट से उनका सीधी लड़ाई आमने सामने है, तो वहाँ की लड़ाई बड़ा दिलचस्प है।
अब बीजेपी से हो गया जी।
अब ये देखना होगा कि बीस मई को वहाँ की जनता फिर नरेंद्र मोदी के नाम, काम और चेहरे पर जो इस बार के चुनावी जंग में उतरा है वीआईपी का कैंडिडेट, जो बीजेपी का कैंडिडेट बना हुआ है, लोग उस पर भरोसा करते हैं कि जिसको बीजेपी ने बेटिकट कर दिया है और जिन्होंने कांग्रेस का हाथ थाम लिया है, वो फिर इस बार वहाँ अपना उन तो हैट्रिक होगी उनकी।
तो वो लगाते हैं, ये बड़ा दिलचस्प होगा।
क्योंकि वहाँ पर भी जो बीजेपी में अंतरकला है वो दिख रहा है। बीजेपी के जो पहले जिलाध्यक्ष थे या कुछ ऐसे जो बीजेपी के नेता नेता थे, हार्डकोर नेता थे, वो हार्डकोर नेता अब कांग्रेस के खेमे में आ गए हैं, उनके लिए प्रचार कर रहे हैं। और वहीं बीजेपी की ओर लगे हुए हैं सुरेश शर्मा, वो उन्हें जिताने में लगे हुए हैं।
देखिए वहाँ कोई दल अब जिसको कहिए ना, वहाँ तो मे, जो मेरा फीडबैक है उसमें वहाँ अभी कांग्रेस के कैंडिडेट हुए तो आपको याद होगा कि विजेंद्र चौधरी का लगभग तय हो गया था कि वो सिटिंग एमएलए हैं वहाँ के और उन्होंने लगभग पूरी तैयारी कर रखी थी। अब वो जब बीजेपी ने बेटिकट कर दिया जाए इन साथ को तो वहाँ कांग्रेस ने उनको कैंडिडेट बना दिया है। तो कांग्रेस के भी वहाँ जो वर्कर्स हैं, सपोर्टर्स हैं, वो दिलो जान से लगे हुए हैं, ये आप नहीं दावा कर सकते हैं। और बीजेपी का भी जो कैंडिडेट आया है, कल तक तो विरोधी दल का कैंडिडेट था। तो वो जिसको कहते हैं कि रिश्तों में ईमानदारी, वो तो दोनों जगह कमी दिख रही है। कैंडिडेट के प्रति कार्यकर्ताओं का, अब इसलिए मैंने कहा कि अंतः जनता को तय करना है कि वहाँ ये दो ऐसे कैंडिडेट के बीच में इस बार वहाँ की लड़ाई है, फंसी है और सीधी लड़ाई है। दोनों में किसी एक को चुनना है। फिलहाल मुजफ्फरपुर माना जाता है कि वो बीजेपी की बड़ा सेफ सीट मानी जाती है। तो अब इसलिए मैंने आपसे कहा कि देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि अब इस अठारहवीं लोकसभा के चुनाव में मुजफ्फरपुर से वहाँ के लोग किसको गले लगाते हैं।
चलिए हम आगे बढ़ते हैं, मधुबनी सीट की बात करते हैं। मधुबनी में अली अशरफ फातमी हैं, पूर्व केंद्रीय मंत्री रहे, आरजेडी के खेमे में आ गए, आरजेडी ने टिकट दिया। Tejashwi Yadav ने भी खूब धुआंधार प्रचार प्रसार किया मधुबनी में, टेप रिकॉर्डर से सुनाते थे नरेंद्र मोदी ने क्या किया। वहीं सामने से अशोक यादव, हुकुमदेव नारायण यादव के बेटे, हुकुमदेव नारायण यादव भी सांसद रहे, उनके बेटे भी चुनाव जीते। इस बार क्या लगता है वहाँ टक्कर है कड़ी, अली अशरफ फातमी कड़ी टक्कर दे रहे हैं?
देखिए, अशोक यादव ज़मीनी कार्यकर्ता की पहचान है, वो एमएलए थे पहले, और वो जो इलाका मानते हैं आप समाजवादियों का इलाका रहा है। हुकुमदेव नारायण यादव भी जब बीजेपी में आए थे उसके पहले उनका इमेज क्या था, ये सब लोग ज़मीनी कार्यकर्ता की पहचान थी। अब हुकुमदेव नारायण यादव के लड़के हैं, आपको याद होगा कि पिछली दफ़ा यही पॉलिटिकल कॉम्बिनेशन था जिसमें बीजेपी ने वहाँ शानदार जीत जत की थी। अशोक यादव ने लाखों मतों के अंतर से उनकी जीत हुई थी। और इस बार पूर्व केंद्रीय मंत्री अली अशरफ फातमी साहब भी उनकी एक पहचान है, उस इलाके में उनकी शोहरत है और केंद्रीय मंत्री के रूप में बहुतों को उन्होंने, एक होता है कि कोई मंत्री बनता है तो उसका पीपुल्स कनेक्ट उस हद तक नहीं रहता है, लेकिन फातमी साहब की एक खूबसूरती मानते हैं जैसा वहाँ लोग कि वो पीपुल्स कनेक्ट वाले नेता हैं।
अली अशरफ फातमी।
अब इसका एक लाभ है, देखिए कुल मिला जुला कर वहाँ की जो राजनीति हो जाती है ना, वो फिर वो जो कम्युनल लाइन होती है ना, हिंदू मुस्लिम वाली बात हो जाती है। अब ये देखना दिलचस्प होगा। इस बार फातमी साहब ने जदयू छोड़ करके आरजेडी में कम बैक किए हैं और यहाँ जो लालू प्रसाद का एम का समीकरण है, यादव और मुस्लिम, वो तो है ही।
में कम बैक किया।
और इस बार लालू प्रसाद ने इस Lok Sabha Chunav में कुछ अन्य दूसरी जातियों को भी साधने की कोशिश की है, अति पिछड़ा समाज को।
अति पिछड़ा समाज। जी।
तो अब इसका लाभ किस हद तक फातमी साहब को मिलता है, ये तो बड़ा देखना दिलचस्प होगा कि पिछले चुनाव के जो ट्रैक रिकॉर्ड रहा है उस आधार पर ही Voting होती है कि फातमी साहब जो इस बार पाला बदले हैं तो लालू प्रसाद का खुद का जो जनाधार है उसमें खुद तो हाँ और वापसी का जो जोश होता है वो कितना इसको भुना पाते हैं, क्वाइन कर पाते हैं, ये देखना दिलचस्प होगा।
और वापसी का जो जोश होता है वो दिख
लेकिन फिर भी लोग अभी बिहार में जो आकलन मानते हैं कि बीजेपी के लिए मधुबनी की सीट जो एक कम्युनल आधार पर वहाँ Voting होती है, जो मतदाता हिंदू मतदाता जो गोलबंद होते हैं उसके आधार पर उसको सेफ सीट मानते हैं।
देखिए आगे हम बढ़ेंगे जिस तरह से मधुबनी की बात हमने कर ली, मुजफ्फरपुर की बात कर ली, अब जो हम चलते हैं सारण। Rohini Acharya, लालू प्रसाद की बिटिया जिन्होंने किडनी दी, और उधर से राजीव प्रताप रूडी जो कि हवाई जहाज उड़ाते हैं, पायलट हैं।
देखिए, इस पाँचवें चरण के चुनाव में कहिए या पूरे बिहार की जो चालीस सीटों के लिए जो चुनाव हो रहा है उसमें सारण एक सबसे हॉट सीट बन गई है। वो हॉट सीट इसलिए भी बन गई है कि लालू प्रसाद की वो कर्मभूमि है, वो उनका एक तरह से गिरही जिला था। सारण रहने तो गोपालगंज के हैं लेकिन उनकी कर्मभूमि रही है। लालू प्रसाद उस क्षेत्र का उन्होंने प्रतिनिधित्व किया है और वो यही क्षेत्र है जब लालू प्रसाद चारा घोटाले में कन्विक्ट हो गए तो उनकी मेमोरी ख़त्म हो गई थी। अब उस क्षेत्र से उनके बाद राबड़ी देवी भी चुनाव लड़ी लेकिन उन्हें सफलता नहीं हाथ मिली। अब उस सीट से लालू प्रसाद की ही प्रतिष्ठा दाव पर है वहाँ कि इस बार छोटी बेटियाँ Rohini Acharya सिंगापुर से आई हैं चुनाव लड़ने के लिए और एक बेटी के रूप में जो उन्होंने अपने पिताजी के लिए किडनी दानी, एक आदर्श रोल इसको लोग मानते हैं, हर लोग इसको सराहते हैं। अब रोहिणी को इसका तो एक समाज में निश्चित रूप से एक प्रतिष्ठा मिली, पहचान मिली। लोगों ने कहा इसको, भी विरोधी दल के नेताओं ने भी उनके बारे में, रोहिणी के बारे में कहा कि भाई बेटी हो तो रोहिणी जैसी हो। ये तो एक है छवि का तो कोई मोहताज नहीं है कि वो कौन है।
सुनील सिंह ने भी काफ़ी मेहनत की है, एमएलसी हैं, बिस्मान वहीं लगे हुए हैं।
हाँ, और बिल्कुल पूरे राजद ने जब लालू प्रसाद की प्रतिष्ठा दाव पर है तो पूरी पार्टी में जो लोग मैटर करने वाले लोग हैं वो सुनील सिंह भी इसको मान के जो अध्यक्ष हैं, पार्टी के कोषाध्यक्ष हैं और कई नेता जो राजद के लोग हैं, खुद तेजस्वी भी वहाँ गए थे, लालू जी वहाँ कई दिन कैंप किए, नामांकन में गए, उसके पहले गए और कई बार गए।
हम्म हम्म। हरिहरनाथ मंदिर गए थे पूजा करने,
हाँ, वही कह रहे हैं आपसे, कई बार गए। तो एक तो इधर लालू प्रसाद की बिटिया है और दूसरी तरफ राजीव प्रताप रूडी भी वहाँ हैट्रिक लगाने के लिए अब वो तैयार हैं।
उनके लिए भी नरेंद्र मोदी आए थे, सारण में सभा की है।
हाँ, नरेंद्र मोदी भी गए और आपने देखा कि पूरी राजनीति जिस ढंग से सारण पर लोगों का ध्यान टिका हुआ है कि फिर वहाँ, तब भी मैं मानता हूँ कि नरेंद्र मोदी का नाम, काम और चेहरा चाहे वो सारण के कैंडिडेट हों या पूरे बिहार और देश भर में कन्याकुमारी से कश्मीर तक इस बार जो एनडीए के कैंडिडेट या उनके सहयोगी दल के कैंडिडेट, उसमें नरेंद्र मोदी के नाम और काम चेहरा पर ही चुनाव लड़ना। अभी ये देखना दिलचस्प होगा, जो बीजेपी ने कॉल दिया है इस बार के चुनाव में 400 के पार फिर नरेंद्र मोदी सरकार, तो अब उसमें वहाँ की जनता किस पर भरोसा करती है।
हाँ, क्योंकि नरेंद्र मोदी कह रहे हैं ना कि ये वोट किसी को नहीं जा रहा है, ये वोट जब आप देंगे सीधा मोदी को वोट आ रहा है।
तो इसलिए मैंने कहा कि अब वहाँ एक और जहाँ लालू प्रसाद की प्रतिष्ठा खुद की दाव पर लगी है वहाँ, इसलिए कि रोहिणी को अब वो संसद में भेजना चाहते हैं।
भेजना भेजना चाहते हैं। पाटलिपुत्रा से भी मीसा भारती फिर से चुनाव मैदान में
हाँ, और उनकी बड़ी बेटी मीसा भारती पाटलिपुत्र से चुनाव लड़ रही हैं, उस उनका तो लास्ट फेज में एक जून को मतदान होगा। इसलिए पाँचवें चरण में सारण की सीट सचमुच एक सबसे हॉट सीट बन गई है।
बन गई है। देखिए, हम आगे अब बात करेंगे, हाजीपुर सीट की बात करते हैं, हाजीपुर और सीतामढ़ी सीट की बात करते हैं, हाजीपुर की बात करते हैं। हाजीपुर में Chirag Paswan कितनी लड़ाई हुई पशुपति पारस के साथ कि हाजीपुर वो वो बोले कि मैं ही लूँगा, फिर ये बोले मैं ही लूँगा, फिर पांच सीटें मिली और Chirag Paswan की यहाँ जीत हुई एनडीए में।
देखिए, पहले तो चिराग अपने दल में जीत लिए।
जी।
दल में इसलिए मैं कहता हूँ कि जब रामविलास पासवान के निधन के बाद पार्टी में जो टूट हुई, चचा भतीजे में मतभेद हुआ और एक तरह से पूरी पार्टी जो है चिराग के हाथ से निकल गई। वो एक असली पार्टी जिसको आप कहते हैं लोजपा, लोकसभा में अध्यक्ष ने मान्यता दे दी, पशुपति पारस को केंद्र में मंत्री बन चुके थे और पार्टी सिर्फ चिराग अलग थलग पर गए और पांच सांसद पशुपति कुमार पारस सहित पांच सांसद इधर हो गए थे। लेकिन चिराग ने धैर्य से काम लिया, अपने को वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हनुमान बने रहे और एनडीए में एंट्री मिलने के पहले ही वो कहिए कि जबकि यहाँ बिहार में उपचुनाव हुआ तो उन्होंने एनडीए के खिलाफ कभी मुखालफत नहीं की, सहयोग किया, प्रचार किया।
मोदी के हनुमान बन गए,
हाँ, यही कह रहे थे। इसका लाभ मिला कि अब चाचा पूरी तरह से बाहर हो गए, उन्होंने केंद्रीय मंत्रिपरिषद से इस्तीफा देना पड़ा और जो कह रहे थे कि हाजीपुर से हाजीपुर की दावेदारी छोड़नी पड़ी और चिराग अपने, हाँ, चिराग अपने पिता की विरासत को संभालने के लिए पहले से ही वो थे कि इस बार हाजीपुर से ही हम चुनाव लड़ेंगे, जमुई से नहीं लड़ेंगे।
टिकट भी नहीं मिला, कहीं से टिकट नहीं मिला था फिर।
जमुई से उन्होंने अपने बहनोई को उम्मीदवार बनाया, उनका चुनाव तो फर्स्ट पेज में ही हो गया। अब नौ बार रामविलास जी उस क्षेत्र से प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। प्रधानमंत्री गए थे हाजीपुर, चिराग की पूरी बैटिंग की और यहाँ तक कहा कि भैया चिराग नहीं, यहाँ मोदी लड़ रहे हैं और चिराग के प्रति तब सच्ची श्रद्धांजलि होगी कि रामविलास जी रिकॉर्ड गिनीज बुक में नाम लिखाया था उनका, कभी रिकॉर्ड मत से जीते थे, तो कहा कि उस रिकॉर्ड को आप तोड़ें तभी रामविलास जी के प्रति सच्ची श्रद्धांजलि।
हम्म, एक एक समय में, हाँ।
इस तरह से लोगों में जोश दिया, उत्साह दिया, उमंग भरा लोगों में।
नहीं, कल भी हमने देखा कि चिराग के रोड शो में, हाजीपुर में उन्होंने रोड शो किया था, सभाएं की हैं, उनके रोड शो में भीड़ बहुत आ रही है।
नहीं भी तो देखिए यंग हैं और एक छवि बनाई है, उसका लाभ तो हाँ संघर्ष किया उसका लाभ तो मिल ही रहा है।
संघर्ष किया है
लेकिन देखिए जो राजद के कैंडिडेट शिवचंद्र राम, वो भी ज़मीनी कार्यकर्ता हैं, मंत्री रहे हैं, हाँ विधानसभा में तो सदस्य रहे, मंत्री भी रहे हैं ना।
विधानसभा में।
और राम, जो लालू प्रसाद का देखिए वो इलाका जो है हाजीपुर में, आप याद कीजिए राघोपुर, कई ऐसा जो यादव वहाँ, हाँ नहीं, लाल कबीर राबड़ी देवी वहाँ रही हैं एमएलए, तो वो यादव बाहुल्य क्षेत्र ही माना जाता है।
जो तेजस्वी जो तेजस्वी में रहता है। जी। जी।
तो जो यादवों का जहाँ स्ट्रांग पॉकेट कहते हैं जिसको, वो तो अब लालू प्रसाद के साथ जो एम आई आप कहते हैं वो तो है ही, वो पोल होगा ही।
वो तो पोल होगा।
इसलिए मैं मानता हूँ कि देखिए लड़ाई है वहाँ चिराग के लिए बिल्कुल एक तरफा नहीं है, ऐसा यदि आकलन लोग मान रहे हैं तो वो सही नहीं होगा। सरजमीन पर लड़ाई है वहाँ। अब वो देखना दिलचस्प होगा कि चिराग ने जो अपनी सीट नहीं बदली है, पिता की राजनीतिक विरासत संभालने का संकल्प किया है।
और ये जो कह रहे हैं कि हाँ सच्ची श्रद्धांजलि देने की बात आपने कही कि सच्ची श्रद्धांजलि
हाँ नहीं, और कल भी मैं देखा, कल खबर आई थी वहाँ चिराग ने अभी दियारा क्षेत्र में थे, वो राघोपुर के दियारा क्षेत्र में थे, मोहनपुर वगैरह में, वहाँ एक कबीर चौरा धाम है, वहाँ गए थे वो, और उस भीड़ भी मैंने देखी, और उसमें उन्होंने कहा कि जो पिताजी का अधूरा सपना है वो हम पूरा करेंगे, क्षेत्र के लिए संकल्पित रहेंगे, और यहाँ जो पिछड़े दलित जो लोग हैं उनके उत्थान के लिए हम कोई कोर भरोसा दिलाया है लोगों ने। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि इस बार हाजीपुर के लोग जिस तरह से रामविलास जी के जाने के बाद पशुपति पारस पर भरोसा किया था, तो वो चिराग पर भरोसा करते हैं कि जो राजद का एक जनाधार है, वहाँ लालू प्रसाद की भी प्रतिष्ठा है, तो वहाँ वो डेंट करते हैं।
वो कुछ डेंट करता है।
ये देखना एक लड़ाई है, एक तरफा लड़ाई आप नहीं कह सकते हैं हाजीपुर की।
देखिए, अब हम अंतिम सीट की बात करते हैं, सीतामढ़ी सीट की बात करते हैं। सीतामढ़ी में देवेश चंद्र ठाकुर हैं, सामने अर्जुन राय। अर्जुन राय हार भी चुके हैं कई बार। सीतामढ़ी में देवेश चंद्र ठाकुर सबसे पहले हम, मुझे लगता है उम्मीदवार वही तय हुए थे।
देखिए, मैं मानता हूँ कि देवेश चंद्र ठाकुर को लेकर नीतीश कुमार की प्रतिष्ठा वहाँ दाव पर लगी है।
जी, सबसे पहले उनका ही सीट अनाउंस हुआ था।
हाँ, इसलिए कि देखिए सुनील कुमार पिंटू वैश्य समाज से थे, वो बीजेपी के नेता थे, पाला बदल करके उन्होंने जदयू की का टिकट लिया था। और इस बार जो बिहार में जातीय सर्वे गणना हुई उसमें जो खासकर वैश्य समाज की आबादी उनके हिसाब से कम करके आंका गया। उन्होंने नीतीश कुमार का ये ड्रीम प्रोजेक्ट न था कि बिहार में पहली बार किसी राज्य में सरकार ने आज़ादी के बाद जातीय सर्वे कराया था, और उन्होंने उसकी खुली चुनौती दे दी। उस जातीय आंकड़ों को उन्होंने कबूल ही नहीं किया, वैश्य का यहाँ सम्मेलन किया, जातीय सम्मेलन किया, नागमार बुझा। और वो लग रहा था कि सुनील कुमार पिंटू की फिर घर वापसी होगी बीजेपी में,
जी, लेकिन उससे पहले नीतीश कुमार ही आ गए इधर।
और नीतीश कुमार ही आ गए इस पाले में। तो कुल मिला जुला कर, और ज्यों ही ललन सिंह ने इस्तीफा दिया जदयू से अध्यक्ष पद से, तो नीतीश कुमार ने दिल्ली की उस बैठक में ही देवेश चंद्र ठाकुर को का कैंडिडेचर अनाउंस कर दिया कि ये चुनाव लड़ेंगे लोकसभा का, और सीतामढ़ी,
उस वक्त, हाँ, उस वक्त वो महागठबंधन में ही थे, उसी वक्त अनाउंस कर दिया था।
यही मैं कह रहा हूँ, और उस सीतामढ़ी से कैंडिडेट होंगे।
मैंने उस मंच से ही घोषणा कर दी थी, नीतीश कुमार ने सबका परिचय कराया था कि देवेश जी लोकसभा के कैंडिडेट होंगे।
जी।
हालांकि बाद में मैंने देखा कि उनके इस एक कैंडिडेचर की घोषणा का वहाँ विरोध भी हुआ, जदयू के कुछ नेताओं ने भी, और अर्जुन राय भी उसमें शरीक थे।
जी।
और जदयू के कई लोगों ने पटना में बाज़ाब्ता संयुक्त प्रेस को कहा कि हाँ बिल्कुल कि ये सीतामढ़ी पिछड़ों की सीट रही है तो इसमें कैसे देवेश चंद्र ठाकुर कैंडिडेट हो गए।
हाँ, जब हाँ जब आरजेडी जेडीयू एक थी।
खैर विरोध अपनी जगह रही, देवेश चंद्र ठाकुर आज वहाँ कैंडिडेट हैं। अब तो प्रधानमंत्री अभी वो गए थे अमित शाह भी वहाँ।
जी। नीतीश कुमार भी कई सभा कर चुके हैं,
हाँ, नीतीश कुमार कई सभा कर चुके हैं। और देवेश चंद्र ठाकुर की एक छवि है, वो स्नातक क्षेत्र से उस इलाके से कई जिलों का न कंस्टिट्यूंसी होती है, कंस्टिट्यूंसी में हाँ लोकप्रिय हैं वो, और पीपुल्स कनेक्ट है लोगों से, वो सब तरह से जिसको आप कहते हैं कोई जनप्रतिनिधि अपने किसी पीड़ित लोगों को तन मन धन से सहयोग करना, न सिर्फ बिहार में, अब उनका महाराष्ट्र में भी बड़ा बेहतर उनका कनेक्शंस है, कारोबार भी है, और उसमें वो जिस किसी को ज़रूरत होती है वहाँ, मैं तो अपनी जानकारी के आधार पर कर रहा हूँ, दर्जनों ऐसे बिहार के लोग जिनको कैंसर की बीमारी के लिए टाटा मेमोरियल गए वहाँ, तो उनको हर तरह से मदद कर करते रहते हैं वो।
लोकप्रिय हैं।
एक ही पहचान है, परिषद के सभापति के रूप में भी एक प्रभावकारी उनकी भूमिका देखने को मिल रही है। और पहले से ही वो चाहते थे कि पार्लियामेंट का चुनाव लड़ें, ये काउंसिल का चुनाव उनके लिए सेकेंड प्राथमिकता थी। अब इस बार उनको अवसर मिल गया है लड़ने का। दूसरी ओर अर्जुन राय जो कभी शरद यादव के बड़े करीब समझे जाते थे, अब वो उसको लालू प्रसाद ने भरोसा किया, लालू प्रसाद ने वहाँ कैंडिडेट बना दिया है। तो इस सीतामढ़ी की जो सीट है, एक और उसमें गौर करने की बात है कि सीतामढ़ी से सटे है शिवहर की कंस्टिट्यूंसी, वहाँ रमा देवी थी सीटिंग एमपी, उन बेटिकट हो गई, वहाँ जदयू को सीट दे दी बीजेपी ने, और वहाँ लवली आनंद वहाँ कैंडिडेट हैं। तो एक लोग मानते हैं कि वैश्य समाज में कहीं एक नाराज़गी है,
नहीं, हमने पिछले दिनों ग्राउंड रिपोर्ट किया था, वैश्य समाज, मैं इसमें ही ऐड करता हूँ, वैश्य समाज के लोग कह रहे थे कि रमा देवी थी तो वो मोदी थे, इस बार भी हम, क्योंकि हम रमा देवी को वोट देते हैं, हम लवली आनंद को नहीं जानते, हम मोदी को जानते हैं।
ठीक कह रहे हैं, लेकिन ये आपको वहाँ जिन लोगों से आपने बात की थी, लेकिन जो ग्राउंड जीरो से रिपोर्ट ये भी आ रही है कि वैश्य मतदाताओं में एक नाराज़गी है कि दोनों सीट से न यहाँ सुनील कुमार पिंटू रहे न वहाँ रमा देवी रही। इसको लेकर कहीं ना कहीं और विरोधी दल जो है ना इसको बुनाने की कोशिश की है। कुछ हद तक इसका लाभ रितु जायसवाल को शिवहर में मिल भी रहा है, ऐसी खबरें मिल रही हैं। अब रही बात कि कुल मिला जुलाकर नरेंद्र मोदी का नाम, काम और चेहरा और विधान पार्षद के रूप में जो देवेश चंद्र ठाकुर ने अपनी छवि बनाई है, उसका लाभ किस हद तक वो भुनाते हैं और वहाँ की जनता भरोसा करती है। तो इसलिए सीतामढ़ी सीट को लेकर जो लड़ाई है, लड़ाई सीधी है। वहाँ देवेश चंद्र ठाकुर जो जदयू के प्रत्याशी हैं और राजद के प्रत्याशी अर्जुन राय के बीच फिलहाल अब वो जो तस्वीर मैंने आपसे बता, बताई है कि इस बार के चुनाव में, अठारहवीं लोकसभा के चुनाव में सीतामढ़ी से यदि कोई अगली जाति का उम्मीदवार यदि वहाँ विजयी होता है तो ये भी एक कहीं ना कहीं एक रिकॉर्ड ही होगा।
एक रिकॉर्ड होगा। देखिए, पाँच सीटों पर जहाँ जहाँ चुनाव होने हैं, समझ सकते हैं आप, पाँचवें चरण में पाँच सीट पर जो जहाँ चुनाव होने हैं वहाँ की मौजूदा स्थिति क्या है। प्रचार प्रसार तो समाप्त हुआ है, हमने बताया है हर लोकसभा क्षेत्र की अभी हकीकत क्या है, लोग वहाँ क्या क्या रहे हैं, लोगों के बीच क्या बात है, कौन आगे चल रहा है, कौन पीछे चल रहा है, ये तो खैर Voting परसेंटेज देख के ही उस वक्त पता चल पाएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, चार जून को क्या होना है देखना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।